नमस्कार आप देखरें नीज़ वाले लिया आपके साथ मैं हूं काजोन अरायन बंबं भुले जै भूरे नाज जै शेश्वंकर जैसे नारो से हरद्वार का हर शिवाले कुँच रहा है मगर शिव शंकर की सस्वाल दक्ष शेश्वर महादेव का नजारा ही देखने वाला है आकरश्वर ढंग से सजाए गई भगवान शंकर की सस्वाल दक्ष प्रजापती मंदिर में शिवरात्री पर देरात्री से ही भक्तों का सैलाव उमरने लगा था और यहाँ पर लंबी लंबी कातारी लग गई थी भोली का हर भक्त सबसे पहले भोले का जलाविशेक कर भोली को खुश करने की कोशिशों में लगा रहा और अपनी वारी का अंधजार कर रहा था बड़े बुजर्ग महिलाएं बच्चे सभी शंकर को मनाने और राजी करवी मनोकामनाई पूरी करने के लिए यहाँ पर पहुचे हुए हैं यह मानता है कि सावन के एक महा शिव अपनी ससाल कंखल स्थेत दक्ष प्रजापती में ही रहते हैं और इस दोरान जो भी यहाँ पर भोलिनाती पूजर्ग करता है उसके सभी मनोकामनाई पूरी होती हैं यही हाल हरद्वार के हर महादिव मंदिर का है वहाँ पर भी शिव भक्तों के कतार तूपते का नाम नहीं ले रही आजमान है। स्ट्स्तिन चुकर भगुडवान सेव ने सबीन देवताओं को और आपने राजा दक्ष को यह बर्दान gord Stone को नीव नवास करूंगा और भगफन सेव यहां पर स्टम opens tw mam a । महीन तनखल में ही मिनाज करते हैं इसलिए यहां पर भगवान के मस्तकाविके जला विशेख का बहुत ही ज्यादा मैत हो भगवान चुपी स्वेम मवजूद है इसलिए उनके उपर गंगाजल, दूत, घी, बेल, पत्र, सहथ, गुरा, गन्ने का रस जो भी उपलब्द है वो चड चमोली में पुलिस के अनोखे पहल देखने को मिली है चमोली पुलिस द्वारा जगर जगर तीत यात्यों को जूस पलाये जा रहा है जिसके बाद चारधाम यात्रा पर आए श्रत धालों में चमोली जोशिमट पुलिस की तारीफ की है कहा है कि उत्रखन के पुलिस सही में मित्र पुलिसे चार धाम यात्रा में आए कुछ लोग लगातार पुलिस की तारीफ कर रहे हैं और उनका कहना है कि पहली बार बरदिना धाम की यात्रा पर आए हैं जोशिमर्ठ पुलिस द्वारा रास्ते में तीथी आत्रियों को जलपान कराये जा रहा है जो की एक अच्छी पहल है उन्होंने जोशिमर्ठ पुलिस के इस कारे की सरहनावे की है बगवान शिफ के भक्त लाकों की संख्या में अयोध्या से जल लेकर बस्ते के बदेश्वर नात पहुँच रहे हैं बतादे के बारा बज़ों के बार तेरस में भगवान भुडिनात को भक्त जल चरहाएंगे बस्ते से आयोध्या की दूरी लगभाग 65 किलोमीटर की है शिफ भक्त आयोध्या से जल लेकर पैदल बाबा बदेश्वर नात पहुँचते हैं जिला प्रशासन से लेकर आम जन मानस जगर जगर शिफ भक्तों की सेवा में जुटे हुए हैं आजराद 12 बजों से जलाबी शेक प्रारंब हो जाएगा चार से पांच लक्षा धालू जल चलाएंगे जिसके लिए सेक्टर स्कीम लागू है स्पी आशिश शिवास्तव ने बताए कि पुरिश्चित्र को 9 जोन 15 सेक्टर में बाटा गया है कावड यात्रा को लेकर 3 EACP, 25 CEO, 50 अंस्पेक्टर, 300 SI, 15 सो कॉंस्टेबल, सुरक्षा विवस्ता में लगे हैं पुलिस के लोगों को भी स्पेशल पुलिस अफसर बनाकर बदत ली जा रही है और कोशिश यह है कि किसी को भी किसी तरह की कोई परिशानी ना हो बस्ती के छामनी दानशित्र के खत्म सराय चुराहे पर बस्ती से एउध्या जल भरने मोटर साइकल पर कुछ कावड ये जा रहे थे तब ही अचानक अग्यात वाहन ने टक्कर मार दी पिकप वहान ये बताया जा रहा है तेज रफ्तार से जा रहा है बाइक सेवार कावड ये पिकप के बगल से नीचे खुस गया और गंभी रूप से खाल भी गया देख दोनों लेन पर आने जाने वाले सैक्रों बाइक सेवार कावड ये जुट गए पिकप को घेर कर हंगाम मचाने लगे और पिकप चार अगे किस वर्षिया श्यम मंगल उसके भाई श्यनी निवास हलकारा का पुर्वा थाना पोत्वारी विध्या की जो पिटाई करने लगे और ततकाल मौके पर पहुंची चौकी प्रभारी विक्रम जोध योगिंद्र कुमार और थाना अध्यक शुमा शंकर तरपाथी ने कावड या त्री पुलिस से भी तका मौके करने लगे बड़ी मुश्कल से मापीट मेगाल पेक अपचालकों को पुलिस वाहन परलाद का पात्मिक स्वास केंद्र भीजा गया है और अपकवर गाजीपुर से जोहां यूपी के क्याबिनेट मतरी मतर से विभाग संजन निशाद ने बड़ा बयान दिया है और कहा है कि पीम मोदी ने जो मच्वारा समाज है उसके उठान के लिए ठोस कदम उठाए है उन्होंने कहा कि बीजोपी बगार भीदभाव सभी जाती समधाय का विकास कर रही है संजन निशाद ने कहा है कि मच्वा समाज के विकास के लिए सरकार ने 20,000 क्रोड के पर योजना शुडू की है वहीं मीडिया के सवालों का जवाब देते हैं उन्होंने कहा कि लक्षमी कभी हाथ साइकल पर नहीं आती लक्षमी कमल पर आती है कमल पानी में होता है संजन निशाद ने कहा कि सत्ता ही सुक समर्दी दे सकती है और सत्ता ही समस्याओं को समाधान कर सकती है तो उन्हीं उम्रकाश राजबर को लेकर पूचेए सवाल के जवाब में कहा कि पावर के नच्थेक रहने पर ही अपने समाज को कुछ दिया जा सकते है और पावर हाती 50 साकर के पास नहीं बीजेपी के पास है उन्होंने कहा कि उम्रकाश राजबर हमारे साथ आए जैस्री राम और जैनिशाद राज राजबर भहिया को बुला रही है उन्होंने किसी नेतरित, नेता को या कोई भी समाज का अगुआ हो उसकी जिम्मेदारी होती, जबाब दे ही होती, कारी करता हो समाज के बाद हाजबर है को सब्सक्रा इनका पर तुछ और सबया सकता है तो पावर तो ही सजी पर घेकी 106 जन हमाइग के सब्सक्राइब के लोग जिसिताई कि से बिना बहता है जिलता की बारिजियों कि बाटई है कर दो सावन का पवित्र महीना चल रहा है और इस तोरान सडकों पर कावरियों का सेलाब नज़रा रहा है उनके भक्ति के अलग-अलग रंग देखने को मिल रहे हैं ग्रेटर नुएरा में भी एक शिवभक्त की अलग तरह की श्रद्धा देखने को मिली है यह शिवभक्त बोतलों के कांच के धेर पर लेट कर गाउं तक कावरियात्रा ला रहा है दरसर गेटर नुएरा के घौडी बच्छरा गाउं के रहने वाले सुभाश व्रावल गौमुक से कावर ला रहे हैं उनको बीती 17 जुलाइक उत्राखड के गौमुक से गंगा जल उठाकर पैदल कावर यात्रा शुरू करते वे देखा गया था उन्वार को दादरी के चिटहेडा गाउं के श्रुमंदिर पर पहुँचकर और यहां से उन्हें एक अनुखी तरह की कावर यात्रा की श्रुमात की यहां से उनका गाउं करीब 15 किलोमीटर दूर है जो धेडा से सुभाशने कांच की बोतलों को तोड़ा और उसका धेर बिनाकर उस पर लेट कर यात्रा की श्रुमात की है उत्रप्रदेश में सबसे बड़ी कावर यात्रा 108 फित लंबी निकाली गए एटा के विधान सभा मरहरा 108 फित लंबी का कावर यात्रा यहां पर पहुंची है कावर यात्रियों ने जो एकारे लगाए हैं और 108 फित लंबी कावर यात्रा निकाली है जग़ जगवर फूल बरसाते हुए यहां पर लोग नज़र आहें कावड यात्रियों को स्वागत करने के लिए CEO मरहरा रागविंद्राथव भी पहुँचे CEO मरहरा राबिंद्राकौर ने कावड यातब्रियों का फूलों से स्वागत किया सीयो ने ध्वज को लेकर कावड यात्रा के साथ आगे चलते वे नजर आई जगर जगर पर उसकी बारिकेटिंग और उस रक्षा के पुखता इंतिजाम देखे गए बस्ते के बाबा बदेश्वनात मंदिर में राद करी 12 बज़े से बड़ी संक्या में कावडिया जलाविशेक कर रही हैं कावडिया योधिया से 55 किलोमीटर पद यात्रा कर बाबा बदेश्वनात पहुंचकर जलाविशेक कर रही है ऐसी मानिता है कि शावर्ण मास में तीरस्त को जो बाबा बदेश्वनाथ को जल चढ़ाएगा उसकी सभी इच्छा पूरी हो जाएगी जलाप्रशासन ने भी बाबा बदेश्वनाथ पर कावडियों के लिए मुस्तेदी की हैं डीमस्प्री मौके पर मौजूद हैं और कावडियों को जलापी शेक करने में सयोब भी कर रही हैं और सिधात दगर में न्यूजवल इंडिया की खबर का असर हुआ है पुलिस दिक्षक ने न्यूजवल इंडिया की खबर का संग्यान लिया थाने अधियाक्षु के सरा के खलाप जार्च के आदेश दिये हैं बिना राज़स दिकारी के आदेश के दबंगई के दम पर गरीब का मकान खाली कराय था न्यूजवल इंडिया ने प्रमुकता से इस खबर को दिखाय था चम्मल अधि घार पर राद भर स्ट्रीमर बंध होने से सैक्रों के संख्या में कावडियों की लबी लाइनी लग गई सोरो घार से गंगाजवल भर कर मध्यप्रदेश के गाउं के लिए जा रहे हैं न्यूजवल इंडिया ने प्रमुकता से इस खबर भर स्ट्रीमर बंध रहा राद के समय चम्मल अधि में स्ट्रीमर संचार नहीं होने पर कावडियों ने जमकरंगामा किया प्रुस पर शासर ने समझा कर श्रांद कराया सब्सक्राइब अपनी विशेश लोक संस्कृती और विरास्तो और अनोखी परंपराओं के लिए देश और दुनिया में विख्यात है यहाँज भी देवी देवता साक्षात अपने भक्तों को समय समय पर आश्रवाद देने के लिए प्रकट होते हैं इस इक्रम में जो चमोली के विकास खंड दशौली क्राम घुर साल में भगवती मा इंद्रामती की डोली को गर्प्रह से शेत्र भ्रवन के लिए वैदिक मंतुर चारण और विधी विधान के साथ बहार निकाला गया मंदिर प्रांगण में अजारों भक्तों के मौजूदियों मांद्रामती के पश्वा देवेंद्र सिंग पवार पर अफ्तरित होकर भक्तों को आशिरवाद दिया और इसी के साथ फिलाल कबरों में इतना हिया बनी रहे निउस्वल इंडिया के साथ